मुझे लगता है शाद कुछ लोगों को पढ़ने लिखने की आदत कम है, वो अपने समय के आंकडे देखने और NDA के समय के आंकडे देखें, बड़ा अंतर है, हमने अनिम्प्लाइमेंट रेट को बहुत कम किया है, रिकॉर्ड सर पर कम है, और लगातार रोजगार सुरोजग भारत में बना है, सैंक्ड़ो नहीं, हजारो लाखो क्रोड़ बे का अनुवेश भारत में आ रहा है, अज दुनिया में सबसे तेजी से बढ़ने वाली अर्थवियस्ता भारत बनी है, दुनिया की उमीद भारत है, प्राइट स्पॉर्ट अगर दुनिया भर में कोई है तो चुरासी के दंगों से लेकर आप तक जो फसाद और नफरत कॉंग्रेस फैलाती है, देश उसे वाकिफ है, देखिए सबसे ज़्यादा बार संभिधान में संशोरदन किसी ने किया तो कॉंग्रेस ने किया, एक तरह से उसकी आत्मा को इस संभिधान की कुचलने का काम किया तो कॉंग्रेस ने किया, मैंने तो लोग साद राहूल गांदी जी कम से कम इतना तो बदातो, संभिधान के पन्ने के जिने होते हैं, उनको ये तो पता नहीं, और जो संभिधान की कॉपी लेकर घूमते थे, इसी भी की, उसका प्रीफेस और फॉरवर्ड, उसकी प्रस्ता की थी, और ये भी कहा था, कि अगर आम जंता को किसी ने बचाया, तो बाबा साब मिद्गर संभिधान ने बचाया था, तो राहूल गांदी जी कम से कम प्रीफेस फॉरवर्ड तो पढ़ लो जो लिखा है, राहूल गांदी पपु नहीं है, वो एजूगेटी है, वो एज करके जाएं, कि वर बदनाम करने का काम ना करें, और दुनिया बर में भारत की छवी को गिराने का काम ना करें, एक और पिछले दस वर्षों में मोदी जी के नितरतब में, भारत का मान सम्मान पूरी दुनिया में बहुत बड़ा है, दुनिया बर में भारत ये कहते हैं, हम तो आप समझ लीजिये, कॉंग्रेस की सोच क्या है, और कॉंग्रेस की सही होगी तो संसत पर हमला करने वाले अफजल गुरू के भी पक्ष में खड़े हो जाते हैं, जम्मु में बहुत जोश है, और जम्मु कश्मीर की जनता दिखाती है, मैं पीछे पाटर और किष्टवार मैं गया, आज जम्मु वेस्ट, जम्मु नौर्थ में हो, शांदार जो जोश है, यह दिखाता है, तीन सो सत्तर अटाने के बाद जो विकास हुआ है, अब जनता जाती है, पून बहुमत की बाद्टवार।